जुर्म को बढ़ावा देने में भले ही कितने भी हाथ हों, लेकिन जुर्म को रोकने के लिए सिर्फ एक ही हाथ काफी है।
फिल्म captain miller हमें किस दौर में ले जाने वाली है? इस मेगा तमिल फिल्म की एक झलक से कौन हुआ बेहाल? कुछ दिनों पहले इंटरनेट पर एक पोस्टर वायरल हुआ है, जिसे देखते हुए पता नहीं क्यों के जी एफ स्टार यश की याद आ रही है। बिल्कुल वही बढ़ाई हुई दाढ़ी, वही हेयर स्टाइल, बस फर्क इतना है कि आंखों पर काला चश्मा लगाया है। पर जब जूम करके देखा तो वो यश नहीं थे, बल्कि साउथ के जाने माने कोलावेरी डी धनुष थे। वैसे धनुष खौफनाक अवतार में नजर आ रहे हैं, ये कहने की कोई जरूरत है नहीं। ये लोग इतने खौफनाक हैं इसलिए तो बॉलीवुड को इनकी जरूरत है। यूं कहिए टॉलीवुड इनका ऑक्सीजन बन चुका है। दोस्तों खैर, इनकी जो फिल्म आ रही है captain miller, वो एक इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ आ रही है जो नाइनटीन फोर्टीज़ के दौर में हमें लेकर जाएगी। इस फिल्म में धनुष बने हैं captain miller. अब ये फिल्म हमें ये बताएगी कि वो कैप्टन कैसे बने। वैसे फिल्म के मेकर्स ने इस पर बात की तो बताया गया कि ये कहानी है एक ब्लैक टाइगर की, जिसका असली नाम था वल्लीपुरम वसंतन, जिनका जन्म हुआ श्रीलंका में, जिन्होंने नाइनटीन एटी थ्री में एल टी टी ई को ज्वाइन किया एक ड्राइवर के तौर पर। अब एल टी टी ई ये क्या है? तो इसका मतलब है Liberation Tigers of Tamil Eelam, और Vallipuram Black Tiger of the Liberation Tigers of Tamil Eelam, जिसके बाद वो एक मेंबर बन गए। दरअसल ब्लैक जुलाई तमिल विरोधी दंगों से परेशान होकर और बाकी लोगों को गुजरता देखकर उन्होंने एल टी टी ई को ज्वाइन किया था। दोस्तों फिर नाइनटीन एटी सेवन में हुए एक्सप्लोसिव अटैक में वसंतन की मौत हो गई। वैसे जहां पर ये वॉर हुआ था वहां पर उनका एक स्टैचू भी बनवाया गया था, पर दो हज़ार छह में श्रीलंकन आर्मी ने उसे उड़ा दिया। तो इसी आधार पर ये फिल्म बनाई जा रही है, जिसके एक्शन सीक्वेंसेस का कोई तोड़ नहीं होगा। वैसे एक्टर जॉन कोकेन ने इस फिल्म का टीजर देखा है और उनका कहना है कि ये सिर्फ एक तमिल सिनेमा नहीं है, बल्कि ये तो एक मेगा इंडियन सिनेमा है। इसे देखते हुए हॉलीवुड फिल्म देखने की फीलिंग आ रही थी। वैसे फिल्म तो आ रही है दिसंबर में, मतलब काफी टाइम है। अब ऐसे इवोल्यूशनरी फिल्म बनाने के लिए इतना टाइम तो लगेगा ही ना। तो देखते हैं कि अब ये ऑडियंस को उस दौर में ले जाने में कितना कामयाब होती है या फिर कामयाब नहीं हो पाती है। फिलहाल आप हमें ये बताइए कि आप इस फिल्म के लिए कितने एक्साइटेड हैं। साथ ही वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। आज के लिए बस इतना ही। मैं प्रगति मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। सेफ रहिए, मुस्कुराते रहिए। Bye bye.